शहर के पूर्व महापौर दमपती ओमप्रकाश खेरिया तथा बैजनती खेरिया के बंगलागर स्थिता आवासिय परिसर में गनेश पूजनोचव का आज भाव्य शुभारम हुआ। शह दिनों तक चलने वाले पूजनोचव में वैदिक मनगलाचरन के बीच गनादिपती श्री गनेश ची की भाव्य प्रतिमा स्थापित की गई। पिछले 87 वर्षों से चल रहे इस पूजनोचव में पंडित महेश थाकुर नेवैदिक रीती से गनपती गजानन की शोर्शोपचार पूजा करवाई। मुख्य यजमान ओम प्रकाश के लिया ने बताया कि हमारे परिवार में ये गनेश पूजनोचव पिछले 87 वर्षों से पूरे श्रद्धा भाव से आयोजित की जा रही है। उन्होंने बताया कि विग्ण विनायक के दर्शन के लिए दूर दूर से लोगों का आना लगा रहता है। हमारे पूरज लोग ने जो पहले पूर्या सुरुची जी 87 साल पाई दादा जुबी वह हम लोग का पाति हैं। और हम लोग पूरे खेड़या परिवार में ये इसको हर सुब्लास के साथ जुन दांतर पूजा करते हैं। इसी तरह हमारे पूरा परिवार लगा रहता है। और हम लोग भी चाहते हैं। कि सहर की जितने वाजी हैं। कि वागी दर्पन कर्यों परतात्माय और वर्मान का पास्ता है। सब्सक्राइब कुल अर्या प्मान का पुल्ण से और पूस्ता है। ठीजा ए सिन्पनियों उद्साद को ने है हम सरे कृतिया पॆदए गार को विशकी ने है उपनिठ चाहि से अधिरलर्स आए हम ग मैंदुसी नाहा हम पर्लाक्य मात्वीह बासे शिओ के मैंद्सान आपनियों मात्या जिदा है दर्भंगा, राजसर्वे कार्याले परिसर में पांच दिवसिया गनेश पूजनोस्व समारोह कार्यक्रम का पूजा समिती के अध्यक्ष, आरके दत्ता की अध्यक्षता में शनिवार से शुरू हो गई है गनेश पूजा समिती के सचिव संतोष सिंग ने कहा के ये चौदवा श्री गनेश पूजनोस्व समारोह पांच दिवसिय धूमधाम से मनाया जा रहा है मौके पर उन्होंने कहा के संत्या साथ बजे से आर्ती के साथ संस्कृतिक भजन कीर्टन कार्यक्रम का आयोजन किया गया वही पूजा स्थल पर दोपहर में भक्तों के बिच प्रसाद बित्रन किया गया पूजन कारेक्रम के पंडित विजे जहा के द्वारा मंत्रो उचार के साथ शुरू की गई पूजा पर क्रिशन कुमार दत्ता श्रवन बैठ कर पूजा अर्चना शुरू की गई इस अफसर पर कलाकारों में मो मोती मिया, बच्चा पास्वान, ज्योती देवी, वीरेंद शर्मा सहित दर्जनों कलाकारों के द्वारा प्रस्तुती दिया गया मोके पर पूजा समिती वा सर्वे कार्याले के लोगों में चंदन सिंग, मो अफ्रोज, मुकेश कुमार, आदित्य कुमार, अनकित बादल सिन्हा, अनिकेत कुमार वा अन्य मौजूद रहे आप लोगो कर रहे हैं कब से कर रहे हैं कहां पर कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं कर रहे हैं और हम लोगनपती भवान से आग्रक करते हैं अश्रबाद लेते हैं कि मितलांचल वासी हमिस्ता कुछी दे मितलांचल वासी कभी कश्ट का सामना नहीं जिनना पड़े यहां का परसाट का भीत्रम भी हमिस्ता के तरह इस बार भी काफी अच्छा है इसलिए बार भी हम लोग को नंबर वन का प्राज मिला था और हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो देख रहे हैं इस बार भी हम लोग नंबर वन पर जाएंगे किनके सर्जन से पुजा हो रही है यह हमारे गार्जिन आरके दता जी है उनका उनके मिर्देश पर पुजा होती है इसमें दर्भंगा महाराज का प्लिस परसिंग का बहुत ही हम योगदान है कि अपर पुजा कर रहा है राज होस्पितल कंपस अपना परचे दीए उसमार्शिम सफीप पुजा करने कब तक पर तिमार आएगे तक जारत तक जारत को बीसरजन होगा तक जारत को हमारे आरके दता जाके में तुम्हें महापर्शाज का भंडारा कायों जो नहीं का बारवाज भंडारा होगा पाफ यह तक और स्काथ मुर्थी का भी सब्सक्राइब कर रहे हैं क्या कि सब्सक्राइब पुजा कर रहे हैं वर्थ दूहल जारे ग्यारह से लगातार तुरिश्री एक इसके आयुजन श्रीश्री एक सवार्थ श्री गनेश्पुजा समीथी के तत्वाधान में किया जाता था इस बार नामकरन में संतुजन सर्वसमति से संतुजन करते हुए श्री एक सवाध डर्हंगा महराज कामेश्पुर्ण श्री गनेश्पुजा समीथी के बानरतले आई जीत है और आज दिन में सुजन कार्ठ्रम समस्षम हुए हैं प्रसाज बिक्रम हो रहा है अभी सारे साथ अभी आत्रवी से सांक्रितिक कार्ष्रम भजन कार्ष्रम आज के लेकर 10 सितंबर तक चलेगा 11 सितंबर को विभीवत विशर्जन कार्ष्रम है उस दिन हमारे सवजन में से भंडारा का भी आउजन है और सम्मान समारोह का भी आउजन है जो इस भव्य आउजन जिनके नश्रित्त में यहां कार्ष्ट्रम संपन हो रहा है हुजा समीति के सशीर संपोस्टू और जिवराज हमारे कफलेश्टर के सहयोग से उन्हें हम लोग संभानित करेंगे और साथ में जो यहां सैंस्टिक कार्ष्ट्रम होते हैं जो अच्छू परिष्टि करते हैं संग्रीथ का इने हम्मानित करते हैं के नियुक्र Eckh ता अध्यक क्रिश्री एक स्वाथ ब्रहुना महाराज का में सर्थी श्री दमेश हुजाश्टमीश्ट